हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करेंगे इस फरवरी महीने के most demanding IPO Vibhor Steel Tubes का IPO, जो कि आज की तारीख में मतलब 13 फरवरी से लेकर 15 फरवरी के बीच में ओपन रहेगा। तो सबसे पहले इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम और एंकर लिस्ट के बारे में जानेंगे, जिससे हमें अंदाजा हो पाएगा कि इसके अंदर हमें लिस्टिंग गेंस कितना मिल सकता है। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, जिससे हमें इसका सेक्टर, इसका फ्यूचर पता चलेगा। फिर इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर रही है या लॉस के अंदर है, और अपने जो भी कंपटीटर्स वगैरह हैं उनसे सस्ती वैल्यूएशंस है या महंगी वैल्यूएशंस है। फिर इस IPO की डिटेल्स के बारे में जानेंगे और अंत में हम जानेंगे कि क्या इस IPO में हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और करें तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से करें या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। सारी चीजें हम क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले दोस्तों इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम, जो कि बहुत ही शानदार चल रहा है, करीब करीब 80 मतलब 80% के आसपास इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो आज की तारीख में अभी लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम एक सौ बीस रुपए पर शेयर, निन्यानवे मतलब 99 शेयर्स का ये लॉट है। तो ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपए हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब 80 मतलब 80% जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो GMP बहुत ही शानदार चल रही है। और बात करें इसके एंकर लिस्ट की, एंकर लिस्ट ठीक ठाक आई है। एंकर लिस्ट में कोई बड़े नाम शामिल नहीं है, सिर्फ तीन ही एंकर इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने करीब करीब 21.5 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए हैं। और कोई एफ I I के अंदर बड़े नाम नहीं है, ना कोई म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स, ना कोई बड़ी इंश्योरेंस कंपनी शामिल है, क्योंकि छोटी कंपनी है, इस हिसाब से हो सकता है कि बड़े एंकर इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट ना हुए हो। तो GMP के अनुसार तो अभी डिमांड ठीक है। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानते हैं। तो ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 2003 के अंदर, मतलब करीब करीब 20-21 साल पुरानी कंपनी है अपने सेक्टर के अंदर। ये कंपनी क्या करती है, मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्ट, सप्लाई का काम करती है। क्या करती है मैन्युफैक्चरिंग? स्टील पाइप्स और ट्यूब्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो भी स्टील के पाइप्स और ट्यूब्स आते हैं। तो कौन सी इंडस्ट्री के लिए ये मैन्युफैक्चर करती है? तो हैवी इंडस्ट्रीज होती हैं उनके लिए मैन्युफैक्चर करती है पाइप्स वगैरह। अब हैवी इंडस्ट्रीज के अंदर जहां कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम चलता है, जैसे सिविल कंस्ट्रक्शन हो गया, तो उसके अंदर वो पाइप्स वगैरह चाहिए होते हैं जिस पर चढ़कर मजदूर वगैरह काम करते हैं। और उसके अलावा रिफाइनरीज वगैरह का काम होता है, बड़े पावर प्लांट्स का काम होता है, जहां भी ये बड़े बड़े काम चल रहे होते हैं इंडस्ट्रीज को लेकर, तो वहाँ पाइप से रिलेटेड स्ट्रक्चर पूरा बनता है जिस पर मजदूर वगैरह काम करते हैं, तो वहाँ पाइप्स इसके काम आते हैं। उसके अलावा फर्नीचर वगैरह के अंदर इसके पाइप्स काम आते हैं। उसके अलावा बसेज, रेल के अंदर जहाँ कंस्ट्रक्शन होता है, बस रेल के अंदर जो भी पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स बनते हैं उसके अंदर भी इसके पाइप्स काम आते हैं। बाइसिकल वगैरह मैन्युफैक्चर करने के अंदर इसके पाइप्स काम आते हैं। तो कई सारे यूजेस है इसके पाइप्स के। उसके अलावा ये रोड के साइड में जो बैरियर्स होते हैं, ये साइड में आप फोटो देख सकते हैं, रोड क्रैश बैरियर्स जिनको बोलते हैं, वो भी ये बनाती है, मतलब मैन्युफैक्चर करती है। तो काम अच्छा नजर आ रहा है, स्टील पाइप्स एंड ट्यूब्स का काम है। इसकी टोटल दो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है इंडिया के अंदर, 640 एम्प्लॉइज हैं। और कहीं मैंने पढ़ा भी और सुना भी है कि भाई ये जो मैन्युफैक्चरिंग करती है पाइप्स और स्टील ट्यूब्स वगैरह जो भी, वो एक ही कंपनी मतलब जिंदल स्टील को ही सारे मतलब जो अपने प्रोडक्ट्स है वो सप्लाई करती है, ओपन मार्केट के अंदर सारे सेल नहीं करती है, ऐसा मैंने कहीं पढ़ा था। ये भी अच्छी बात है कि भाई जिंदल स्टील का नाम अच्छा है, उनको सप्लाई करती तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर हाँ, ये एक चीज़ है कि भाई एक ही कस्टमर पर डिपेंडेंसी थोड़ी नहीं होनी चाहिए। तो सेक्टर अच्छा है, आपको समझ में आ गया कि कंपनी क्या काम करती है, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। और इस सेक्टर के अंदर कंपटीशन भी खूब है, तो इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स भी हम देख लेते हैं जो कि 2021 से 2023 तक दिए गए हैं। अगर इसके एसेट्स देखते हैं तो एक सौ बहत्तर करोड़ से तीन सौ छिहत्तर करोड़ रुपए हुए, मतलब ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिल रही है। रेवेन्यू की बात करें 2021 से 2023 तक 511 करोड़ से 1114 करोड़ रुपए हुआ है, लगभग दो गुना से ज्यादा ग्रोथ है, काफी अच्छी चीज है। और इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वो उनसत्तर लाख से 21 करोड़ रुपए पहुंच गया है, तो काफी बढ़िया ग्रोथ है। अगर बात करें लगभग 27 टाइम्स 27 गुना जैसी ग्रोथ है, तो काफी अच्छी ग्रोथ है। बाकी अगर प्रॉफिट मार्जिन्स निकालते हैं तो सिर्फ दो परसेंट के आसपास निकल कर आ रहे हैं, जो कि बहुत कम है, क्योंकि ये मैन्युफैक्चरिंग करती है तो थोड़ा सा प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा होने चाहिए। बाकी इसकी नेट वर्थ बड़ी है। बोरोइंग्स कहें तो बोरोइंग्स इसके ऊपर आज की तारीख में एक सौ साठ करोड़ रुपए की है और बोरोइंग्स भी हर साल बढ़ी है। डेट मतलब तो IPO पूरा फ्रेश इश्यू है, पर फ्रेश इश्यू जो पैसे जुटाएगी डेट चुकाने के अंदर काम नहीं आएंगे, इसके वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के अंदर काम आएंगे। तो ये थोड़ा सा नेगेटिव लगा कि थोड़ा बहुत डेट चुकाना चाहिए था फ्रेश इश्यू से। फिर दोस्तों इसका प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो है दस का पी, और 2023 के अंदर रेवेन्यू ग्यारह सौ चौदह करोड़ रुपए का जनरेट किया है। अगर इसके पीयर कंपटीटर से इसको कंपेयर करें तो उन सभी से छोटी कंपनी है, Rama steel, Apollo pipes tubes, hitech, इन सभी से छोटी कंपनी है। पर इसकी फेस वैल्यू है दस रुपए, बाकी सबकी फेस वैल्यू कम है। और पी वाइज देखें तो इन सभी से सस्ती वैल्यूएशंस पर है अभी, तो काफी अच्छी चीज है कि इन्होंने वैल्यूएशन सही रखी है। इस सेक्टर के अंदर कंपटीशन तो है तो वैल्यूएशन सस्ती लेके आ गई, ये बढ़िया बात की इन्होंने। बाकी इसकी R O E return on equity पच्चीस परसेंट की, आर ओ सी है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड सत्रह परसेंट का, जो कि काफी अच्छी चीज है। मिनिमम पंद्रह परसेंट के ऊपर होनी चाहिए तो अच्छी बात है। तो फाइनेंशियली और फंडामेंटली देखें तो रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर तो ग्रोथ है, आर ओ ई आर ओ सी अच्छी है, बट एक कमी यह है कि इसके ऊपर डेट ज़्यादा है और फ्रेश इश्यू से पैसे जुटा रही है, उससे डेट नहीं पे करेगी, तो आने वाले टाइम में डेट कम करती है तो मुझे लगता है अच्छी कंपनी ये साबित हो सकती है। तो ये हो गए इसके फाइनेंशियल्स एंड फंडामेंटल्स। अब इस IPO की डिटेल्स के बारे में बात करें तो तेरह से लेकर पंद्रह फरवरी के बीच में ये IPO ओपन रहेगा। प्राइस बैंड रखा गया है एक सौ इकतालीस रुपए से लेकर एक सौ इक्यावन रुपए के बीच में, निन्यानवे मतलब नाइन्टी नाइन शेयर्स का ये लॉट है और इसका इश्यू साइज है बहत्तर पॉइंट सत्रह करोड़ रुपए का, पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है जो कि इसकी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट पूरा करने में काम आएंगे। और रिटेल पोर्शन रखा गया है पैंतीस परसेंट का। लिस्टिंग डेट है बीस फरवरी को, बीस फरवरी को ये शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट हो जाएगा। अब दोस्तों सबसे मेन सवाल ये आता है कि क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और करे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। उससे पहले दोस्तों आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास डीमेट अकाउंट नहीं है, बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाने की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। और उसके अलावा दोस्तों ये ग्रे मार्केट का प्रीमियम ऊपर नीचे होता रहता है, तो मैं आपको डेली अपडेट करता रहूंगा, इसीलिए Telegram और WhatsApp चैनल की भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो देखिए दोस्तों GMP तो अच्छी चल रही है, डिमांड अच्छी अभी है, मतलब अगर आप ग्रे मार्केट में देखें तो डिमांड काफ़ी अच्छी है।
और एंकर लिस्ट ठीक ठाक आई है, पर उससे ज़्यादा इतना इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि छोटी कंपनी है, तो एंकर लिस्ट ठीक ठाक है, पर GMP अच्छी है, उस हिसाब से देखा जाए तो अभी डिमांड बनी हुई है। बाकी GMP ऊपर नीचे होती रहती है, इसीलिए मैं आपको डेली अपडेट करता रहूंगा। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप Telegram चैनल को और बेल आइकन पर जरूर दबा के रख लीजिए। Telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो उसके लिए हम इसके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स दोनों ही देख लेते हैं। पॉजिटिव्स के अंदर अगर बात करें तो सेक्टर बढ़िया है, सदाबहार सेक्टर है, ऐसी चीज़ों की डिमांड हमेशा रहती है। और कस्टमर्स के अंदर इसके बड़े कस्टमर की बात करें तो जिंदल स्टील इसका बड़ा कस्टमर है। बाकी इसके रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर अच्छी ग्रोथ है साल दर साल, और आरओई और आरओसी काफ़ी अच्छी है, और पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। नेगेटिव्स में क्या है, नेगेटिव में इसके ऊपर डेट काफ़ी हाई है, जो कि आने वाले टाइम में इसको पे करना पड़ेगा, मतलब पे करेगी तो कंपनी अच्छी साबित होगी। दूसरा, इस सेक्टर के अंदर कंपटीशन भी काफ़ी ज़्यादा है। और तीसरा, मुझे इसके प्रॉफिट मार्जिन कम लगे, प्रॉफिट मार्जिन थोड़े बढ़ने चाहिए। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो पॉजिटिव्स ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, डिमांडिंग नज़र आ रहा है ये IPO, और प्राइस बैंड वैल्यूएशन वाइज भी ठीक है, वैल्यूएशन सस्ती है, ये मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। और बाकी इसके सेक्टर्स के अगर शेयर्स देखें, जो भी मैंने पीयर कंपटीटर्स बताए, उन्होंने अगर उनका रिटर्न देखे तो उन्होंने भी पास्ट में अच्छे रिटर्न ही बना के दिए, मतलब लगातार चल चल रहे हैं वो शेयर्स। तो इस हिसाब से इसकी वैल्यूएशन सही है, तो लग रहा है कि भाई आने वाले टाइम में अच्छी ग्रोथ कर सकता है। अगर वैल्यूएशन महंगी होती तो थोड़ा रिस्क होता, तो वैल्यूएशन भी ठीक है, इस हिसाब से अच्छा नजर आ रहा है। अगर मुझे अलॉट होता है, मान लो मान लो रिटेल कैटेगरी के अंदर अलॉट होता है, तो मैं तो आधे शेयर सेल करूंगा, आधे होल्ड करने की सोचूंगा, मतलब अच्छा शेयर नजर आ रहा है ऐसा। और पर्सनली मेरी तरफ से कोई बाय सेल या होल्ड करने का, अप्लाई करने का कोई भी डिसीजन नहीं है। जो भी आप डिसीजन बनाएं अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। आप लोग क्या करेंगे, क्या इस IPO में अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो अगर पसंद आया है, हेल्पफुल रहा है और काफ़ी हेल्प हुई आपकी, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।